टेक्निकल चैनल यूनिक एम स्टडी पर एक बार फिर से साथियों आपका स्वागत है। साथियों, आज हम एक विशेष टॉपिक जो हरियाणा एएलएम का जो एग्जाम है यानी चौदह नवंबर को, उससे संबंधित प्रीवियस पेपर लेकर आए हैं, उसका आज हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। चार पांच वीडियो के अंदर हम धीरे धीरे इसका सॉल्यूशन कर लेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लीजिए, अपने मित्रों भी शेयर कर दीजिए। जो इस वीडियो के साथ मेरे मित्र नए जुड़ते हैं वो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को पुश कर लीजिए, जिससे कि हर नोटिफिकेशन सबसे पहले स्टिक मिल सके। आज हम मित्रों इलेक्ट्रिशियन का जो पेपर है उसको सॉल्यूशन करने वाले हैं, बाकी के हम बाद में करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जो डीसी मोटर की अधिकतम शक्ति उत्पन्न कर सकता है? डीसी मोटर कब अधिकतम शक्ति उत्पन्न होगी? तो मित्रों इसके लिए नियम होता है कि जो ईबी का मान है ना, यानी बैक ईएमएफ है, वो होना चाहिए आरोपित वोल्टेज का आधा। आरोपित वोल्टेज का जब आधा हो जाता है बैक ईएमएफ, तब क्या है शक्ति अधिकतम शक्ति उत्पन्न कर पाएगी मोटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी एकदम सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक डीसी मोटर में पार्श्व में ईएमएफ और धारा के बीच में संबंध को परिभाषित करता है? तो ये नियम करता है बी ऑप्शन। जब पार्श्व ईएमएफ में ह्रास होता है तब धारा में क्या संवृद्धि, अर्थात जब ईएमएफ में बैक ईएमएफ है उसमें क्या कमी होगी ना, तो उसके क्या धारा के अंदर क्या वृद्धि होती है हमेशा ही। तो इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा नियम डीसी मोटर से संबंधित है? तो सत्य कौन सी बात है? तो पार्श्व ईएमएफ यानी बैक ईएमएफ हमेशा क्या गति के समानुपाती होता है। तो जो ईबी है उसका मान क्या है? अन के समानुपाती। जो गति है ना वो क्या होती है? फ्लक्स के विलोमानुपाती होता है। तो ऐसा ऑप्शन कोई है दिख रहा है क्या? तो ये ए, ए नंबर ऑप्शन दिख रहा है ना, जो गति है ना वो क्या है ईएमएफ के समानुपाती होती है। तो इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जब एक शंट मोटर डीसी मोटर है उसके जो टर्मिनल वोल्टेज है वो वी है, आर्मेचर धारा आई है और आर्मेचर प्रतिरोध आर कार्यशील है, तो उसमें पार्श्व में यानी ईबी का मान पूछा है। तो ईबी बराबर क्या होता है? जब मोटर है ना, मोटर में क्या ईबी बराबर हो जाए वी माइनस यानी आरोपित वोल्टेज माइनस वोल्टेज का ड्रॉप जो आर्मेचर करता है उसका अगर घटा देंगे तो उसका मान आ जाएगा। तो ये ऑप्शन कहाँ पर मैच खा रहा है? ए नंबर ऑप्शन एकदम सही है। तो इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण तुल्यकालिक मशीन की कार्यशीलता को परिभाषित करता है? अर्थात जो फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होगा इसको ऑप्शन के हिसाब से, तो अब बराबर क्या होता है पी इंटू एन बटे में एक सौ बीस। ये ऑप्शन कहाँ पर दिखाई दे रहा है? तो ये ऑप्शन क्या एक नंबर ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। छप्पन नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। छप्पन नंबर क्वेश्चन में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अति उत्साहित तुल्यकालिक मोटर के कारण घटित होता है? तो ये कब घटित होगा? तो तुल्यकालिक मोटर में क्या है, जब लीडिंग धारा कब लेती है? तो तुल्यकालिक मोटर क्या है, लीडिंग धारा लेकर क्या है, लीडिंग धारा को खींचती है। क्या करती है? लीडिंग धारा को लेती है और लेगिंग धारा के प्रभाव को समाप्त कर देती है। इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं।
बेलनाकार तुल्यकालिक मोटर मशीन में उत्पन्न अधिकतम शक्ति के कोण का मान क्या होगा? यानी अधिकतम शक्ति कब उत्पन्न करेगा जब कोण मान में कितना हो, अर्थात जब बेलनाकार रोटर और फ्लक्स के बीच में क्या 90 डिग्री का अंतर होगा, क्या दोनों क्या 90 डिग्री पर कटिंग करेंगे तो ही क्या इसमें क्या अधिकतम जो शक्ति उत्पन्न करती है। इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। अठावन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से कौन सी तार प्रणाली आवासीय भवनों में वायरिंग का सबसे आम, सबसे सुरक्षित तरीका है और एक सुंदर प्रतीत सुनिश्चित करता है? तो ये कौन सी है? भीतर वाहिका नली तार प्रणाली, अर्थात अर्थात क्या है, कॉन्सील्ड कंड्यूट वायरिंग सिस्टम है ना, वो क्या है, सबसे उत्तम वायरिंग मानी जाती है, अर्थात ये सबसे सुरक्षित वायरिंग मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस प्रकार के तारों को रोमेक्स ब्रोंड के नाम से जाना जाता है? तो ये रोमेक्स कौन सा हो जाएगा? तो ये जो नॉन मेटेलिक सीट वायर है, यानी जिसके अंदर के धातु का वायर नहीं चढ़ाया जाता है, वो कौन सा हो जाता है? रोमेक्स ब्रोंड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए साथियों, साठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक तार संश्लेषित बहुलक से बने रोधन से लेपन किया हुआ है और उच्च उष्मारोधी और गैलोसिन प्रतिरोध के लिए नायलॉन विलेपन युक्त है, तारों पर क्या लेपन होगा? तो उसका नाम पर क्या लिखेंगे? तो ये हो जाएगा X H N H N N, ये इसका क्या नाम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा समीकरण ल्यूमिनस फ्लक्स की इकाई ल्यूमन को परिभाषित करता है? तो ये हो जाएगा ल्यूमन बराबर हो जाएगा कैंडल शक्ति गुणा में ठोस कोण, ठोस कोण इनका गुणनफल दोनों का क्या हो जाएगा, ल्यूमिनस को परिभाषित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, बासठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से कौन सा विकल्प प्रदीप्ति घनत्व के कोसाइन नियम को परिभाषित करता है? तो ये हो जाएगा ई, यानी प्रदीप्ति बराबर हो जाएगा प्रदीप्ति तीव्रता बटे में क्या हो जाएगा प्रदीप्ति और तल के बीच की दूरी के वर्ग के समानुपाती यानी विलोमानुपाती हो जाएगा डी स्क्वायर और कोस पाई, यानी जहाँ पर प्रदीप्ति जो पदार्थ है उससे और तल के बीच की जो दूरी है उनके बीच में जो कोण बना है उसके गुणनफल के समानुपाती हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं साथियों, क्या है कि निम सभी समतलों में कैंडल शक्ति के औसत को किसके रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है औसत गोलाकार कैंडल शक्ति यानी एम एस सी पी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं साथियों, आप इस पेपर के हिसाब से देख लीजिए क्योंकि आपका चौदह नवंबर को एग्जाम होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर है कि निम्नलिखित में से किसे शक्ति प्रणाली की परिचालन लागत के रूप में माना जाता है? तो शक्ति परिचालन शुरुआत कहाँ से होती है? ईंधन की लागत से शुरुआत की जाती है, यहीं से शुरुआत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं, जहाँ उपभोक्ता को विद्युत ऊर्जा की प्रशुल्क अधिकतम मांग और ऊर्जा की खपत के अनुसार पर परिभाषित किया जाता है तथा जिसे जेड बराबर क्या है ए प्लस बी वाई के रूप में व्यक्त किया जाता है, यूज किया जाता है, इसको क्या नाम जाता है? तो हॉपकिंसन मांग दर के नाम से इसे जाना जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न में से कौन सी विशेषताएं डीजल ऊर्जा प्रणाली से संबंधित नहीं है? तो इसमें क्या है, इंजेक्टर नियोजित है, ये क्या डीजल इंजन है उससे संबंधित है, ज़्यादा जगह घेरता है, सही है, एकदम भारी होता है क्योंकि इंजन और इसे टरबाइन है वो भी सभी क्या भारी होती है। और इसमें कौन सी नहीं होती, स्पार्क इग्निशन से ऊर्जा का उत्पादन होता है, तो ये इसमें नियम नहीं होता। क्वेश्चन है सड़सठ नंबर क्या है, ट्रांजिस्टर में अल्फा धारा लब्धि प्रचालन का विशिष्ट मान जो संग्राहक यानी कलेक्टर उत्सर्जित यानी क्या एमीटर धारा के एमीटर अनुपात होता है, यानी क्या होता है जो सी बटे में ई होता है इसका अनुपात, ये अनुपात क्या किस सीमा तक होता है, तो इसका मान होता है जीरो पॉइंट नौ पाँच से लेकर जीरो पॉइंट नौ नौ तक, इसका कोई मात्रक नहीं होता है मित्रों। इसके अलावा बीटा का मान कितना होता है, तो ये होता है एक से लेकर एक से लेकर क्या होता है एक सौ निन्यानवे तक बीटा का मान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए साथियों, अड़सठ नंबर क्या कहता है कि जो बी है बेस है कलेक्टर है सी एमीटर ई बराबर, तो ये कौन सा ट्रांजिस्टर है, इसके अंदर क्या आ रही है, धारा बाहर की हो रही है, तो धारा बाहर की हो रही है मतलब एनपीएन। इसका मैं आपको याद करने की ट्रिक बता देता हूँ। तो इसके अंदर क्या होता है, एक तीर का निशान अंदर की ओर होता है और एक तीर का निशान बाहर की होता है, दोनों क्या एमीटर पर होता है। तीर का निशान दर्शाता क्या है, तो तीर का निशान दर्शाता है धारा की प्रवाह की दिशा, तो अर्थात एक बार धारा के अंदर जाती है और एक में बाहर आती है। तो जो अंदर जाती है धारा उसको याद करने का तरीका देख लीजिए आप मित्रों, पी एन पी यहाँ पर लिख लीजिए। जैसे इसमें धारा अंदर जा रही है तो क्या हो जाएगा, इसमें क्या है पित्ता है, अंदर जा रही है पित्ता है मतलब, तो पित्ता है तो मतलब क्या है पी एन पी हो जाएगा, और नहीं पित्ता बाहर आ रही है तो क्या हो जाएगा एन पी एन हो जाएगा। इस प्रकार आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उनहत्तर नंबर देख लीजिए, क्षेत्र प्रभावी ट्रांजिस्टर फेट में इनपुट आउटपुट मात्रा में वर्गिक अवधि के कारण अरेखीय रूप से संबंधित है, तो ये क्या है साकले का नियम है उससे संबंधित है ये, ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए साथियों, विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या है, ओम होती है। इसके बाद क्या है वोल्टेज, ये क्या होती है विद्युत वाहक बल की होती है, वाट क्या है शक्ति की होती है, और हेनरी क्या है इंडक्टेंस की इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। प्रवर्धक में संघूर्णन दर को खालिस्तान के रूप में निरूपित किया जाता है, तो ये किया जाता है वी बटे में म्यू एस के रूप में व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए साथियों, डायोड में फॉरवर्ड वाइस होता है कब होता है, जब क्या है धनात्मक देते हैं और जब कैथोड है उस पर क्या है जब हम ऋणात्मक देते हैं मान, तब इसमें क्या होता है ये फॉरवर्ड वाइस के अंदर चलता है, और जब रिवर्स वाइस के अंदर क्या इसके विपरीत कर देते हैं, एनोड पर हम क्या देते हैं नेगेटिव दे देते हैं और कैथोड पर अपन क्या है पॉजिटिव दे देते हैं, तो ये क्या है रिवर्स वाइस के अंदर चलता है। डायोड में से क्या रिवर्स वाइस के अंदर क्या एक ओपन सर्किट की तरह कार्य करता है और फॉरवर्ड वाइस के अंदर क्या एक शॉर्ट सर्किट की तरह कार्य करता है। इस क्वेश्चन के बारे में इतनी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो ऑपरेशन एम्पलीफायर है उसमें सी एम एम आर बराबर क्या है दस की पावर तीन है और अंतरिलब्धि बराबर क्या है दस की पावर तीन है, तो इसका मान कॉमन ए लब्धि का मान क्या हो जाएगा, तो इसका एक मान हो जाएगा दस की पावर तीन बटे दस की पावर तीन का इसका मान करेंगे तो इसका मान क्या आ जाएगा एक आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। नेटवर्क प्रवर्तक चौहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? नेटवर्क प्रेरकत्व और धारिता के युग्मन तत्वों के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो इसे क्या किया जाता है? प्रतिबाधा युग्मन के रूप में जाना जाता है, यानी प्रेरकत्व बटे धारिता को जो मान है वो क्या है? प्रतिबाधा युग्मन के नाम से जाना जाता है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? आरसी कला विस्थापन दोलित्र और वेन ब्रिज दोलित्र आवेशित आवृत्ति की तरंग उत्पन्न करने के लिए आमतौर पर उपयोग किया जाता है। तो ये क्या है? साइन प्रकार की वेव ये बनाता है। तो छिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? कौन सा विद्युत नेटवर्क एक आवर्ती क्षेत्र में कला पश्चात और दूसरे आवर्ती क्षेत्र में कला अग्रता उत्पन्न करता है? तो अग्रता पश्चात नेटवर्क ये क्या करता है? किसी नेटवर्क के अंदर आवृत्ति को पाश्च भी करता है और अगर दोनों के अंदर के आवृत्ति को ये करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। आज साथ ही हम अस्सी क्वेश्चन करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आरादंती जनित्र से संबंधित है? तो आरादंती जनित्र मित्रों कौन सा हो जाएगा? जो क्या है? साठ जनित्र से संबंधित है। तो ये है गैर जैवक्रिय तरंग, जहाँ तरंग रूप शून्य से बढ़कर उच्चतम स्तर पर पहुँच जाती है और फिर क्या शून्य पर गिर जाती है। जिसका आंसर किया जाए बी एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं साथियों। निष्क्रिय फिल्टर निष्क्रिय तत्वों से बना होता है, तो इसमें कौन सा होता है? निष्क्रिय और सक्रिय दो प्रकार के तत्व होते हैं साथियों। तो निष्क्रिय तत्व कौन से होते हैं? जो ओम के नियम का पालन करते हैं। तो ओम के नियम का पालन कौन करते हैं? संधारित्र करते हैं, प्रतिरोध करते हैं और इंडक्टर करते हैं। ओम के नियम का पालन कौन नहीं करता? तो ट्रांजिस्टर करते हैं, प्रवर्धक नहीं करते हैं। और फेट ये सभी क्या है, डायोड वगैरह ये क्या है, आईसी ये क्या है, ओम के नियम का पालन नहीं करते हैं। तो ये क्या हो जाएगी? सक्रिय तत्वों के श्रेणी में अंदर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं साथियों। रिक्त स्थान दोष होने पर अलार्म देता है और तेल में डूबे हुए ट्रांसफार्मर में विस्थापित करता है। ये कौन सा करता है? तो ये क्या बुकोल्ज रिले है, यानी इसे विस्फोटक रिले के नाम से जाना जाता है। ये क्या करती है? दोष होने पर क्या है, ये सूचना दे देती है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं और आज का अंतिम क्वेश्चन है। अंकीय रिले में ऑन ऑफ अवस्था को द्विधारी अंकों के रूप में यानी बाइनरी के रूप में दर्शाया जाता है। ये बाइनरी कौन सी होती है? तो ये शून्य और एक के रूप में होती है। इसमें क्रम से क्या है? जीरो और एक, इसके दोनों ही इसमें स्टार्टिंग के अंदर आपने ऑप्शन दिया है एक जीरो और एक और एक और जीरो। तो यहाँ पर क्या ऑन के रूप में क्या आता है? एक आता है और ऑफ के रूप में क्या आता है? शून्य आता है। तो इसका आंसर बी एकदम राइट हो जाएगा। आज साथियों हम इतने ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करने वाले। तो तब तक के लिए बने रहिए। जय हिंद साथियों।